सुशासन की छवि होने के दावे करने वाले नीतीश कुमार, मंजू वर्मा पर जब आरोप लगे उनसे इस्तीफा लेने वाले नीतीश कुमार, रामानंद प्रसाद सिंह पर जब आरोप लगे तो उनसे भी इस्तीफा लेने वाले नीतीश कुमार, जीतन राम मांझी जब आरोप से घिर गए तो उनसे भी इस्तीफा लेने वाले नीतीश कुमार। सबसे बड़ी बात, 24 घंटे के अंदर उनसे इस्तीफा लेने वाले नीतीश कुमार। और इसके साथ Tejashwi Yadav पर जब आरोप लगे तो उनसे दूर होने वाले, पार्टी को छोड़कर बीजेपी के साथ मिलने वाले नीतीश कुमार क्या अब खुद इस्तीफा देंगे? क्योंकि नीतीश कुमार हर मंच से ये दावा करते हैं कि करप्शन, क्राइम और कम्युनलिज्म के साथ कोई समझौता नहीं, लेकिन अब तो नीतीश कुमार ने करप्शन के साथ समझौता कर लिया है। ये बात विपक्ष लगातार कहता आ रहा है। तब ये सवाल उठ रहा है कि क्या Tejashwi Yadav नीतीश कुमार को इतना मजबूर कर देंगे कि वो भी इस्तीफा दे दे? क्या नीतीश कुमार जिन सभी नेता, जिन सभी मंत्रियों से और नेताओं से इस्तीफे की डिमांड सिर्फ इसलिए कहते हैं और करते हैं क्योंकि वो आरोप के घेरे में रहते हैं, तो क्या अब नीतीश कुमार खुद इस्तीफा देंगे या फिर मेवालाल चौधरी से इस्तीफा लेंगे, क्योंकि उन पर भी आरोप लगे हुए हैं। तो अब ये सवाल उठ रहे हैं कि नीतीश कुमार क्या अपनी घड़ी की सुई को 2005 की ओर ले जाते हैं। 2005 में जब जीतन राम मांझी ओथ टेकिंग कर रहे थे, उस दौरान मात्र 24 घंटे के बाद नीतीश कुमार जीतन राम मांझी को इस्तीफा देने के लिए मजबूर कर देते हैं। वजह ये बताई जाती है कि उन पर आरोप लगे। अब चलिए चलते हैं 2009 में। 2009 में जब परिवहन मंत्री रामानंद प्रसाद सिंह पर आरोप लगे, तब नीतीश कुमार ने भी उनसे इस्तीफे की डिमांड की। नीतीश कुमार ने कहा कि हम दागी नेताओं को अपनी टीम में नहीं रख सकते, मंत्रिमंडल में उन्हें शामिल नहीं कर सकते। दरअसल मीडिया में अधिक कीमत पर घटिया क्वालिटी की पाइप खरीदने के आरोप वाली खबर सामने आई और इसी के बाद नीतीश कुमार ने उनसे इस्तीफा मांगा। रामानंद सिंह के इस्तीफे के बाद सत्ता के गलियारों में राजनीतिक तापमान बढ़ गया और रामानंद प्रसाद सिंह के इस्तीफा को लेकर नीतीश कुमार ने एक बार फिर से ये साबित किया था कि मंत्रिमंडल में दागियों के लिए कोई जगह नहीं। अब चलिए, अभी डेढ़ साल पहले नीतीश कैबिनेट की एक और मंत्री मंजू वर्मा मुजफ्फरपुर बालिका गृहकांड में जब उनका नाम आया तब वो नीतीश कुमार ने उनसे भी इस्तीफा लिया। पुलिस ने जब उनके घर में छापेमारी की तो गोलियां बरामद की गई थी। भला नीतीश कुमार इसे कैसे बर्दाश्त करते और मंजू वर्मा को मंत्री के साथ साथ पार्टी के पद से भी निलंबित कर दिया गया। याद कीजिए 2017 का समय, जब वो वक्त जब Tejashwi Yadav पर भ्रष्टाचार के आरोप लगे तब नीतीश कुमार ने उनसे कहा कि पब्लिक डोमेन में जाकर अपनी बातें रखिए, अगर आप आरोपी नहीं हैं तो जनता के बीच अपनी सफाई पेश कीजिए। Tejashwi Yadav ने जब ऐसा नहीं किया तब नीतीश कुमार ने उनकी पार्टी को छोड़ दिया, नीतीश कुमार ने गठबंधन को तोड़ दिया और भाजपाइयों के साथ हाथ मिला ली। और अब जब नीतीश कुमार पर ये आरोप लग रहे हैं कि उन्होंने करप्शन के साथ तो समझौता कर लिया, तो क्या अब नीतीश कुमार मेवालाल चौधरी से इस्तीफा लेंगे? ये सवाल bihar की सियासत में मंडरा रहा है और सवाल लगातार विपक्ष पूछ रहा है कि आखिर नीतीश कुमार अपनी नीति को कैसे बदल सकते हैं, दोहरी नीति के साथ कैसे आगे बढ़ सकते हैं। वही नीतीश कुमार जो हमेशा ये कहते हैं कि करप्शन के साथ कोई समझौता नहीं, तो अब करप्शन से समझौता कैसे? क्या नीतीश कुमार कमजोर हो गए हैं? क्या अब दागी मंत्रियों के सहारे ही वो आगे बढ़ेंगे? सवाल बहुत है, लेकिन देखना होगा कि इसका जवाब क्या आता है। फिलहाल के लिए इतना ही। बने रहे हमारे साथ और देखते रहे News4Nation. नमस्कार।